हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिग Agriculture Jobs के बारे में। जॉब का नाम है Agriculture Development Officer। सारा कुछ डिटेल हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या रहने वाली है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है। तो सारा कुछ डिटेल इस वीडियो में बताएंगे। आपको इस वीडियो के साथ आखिर तक बने रहना है। इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है Himachal Pradesh Public Service Commission का। अगर हम यहाँ पर आवेदन करने की लास्ट डेट की बात करेंगे तो वो है आपकी 21/12/2021, यानी कि आप 21 दिसंबर 2021 तक, 21 दिसंबर तक आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो काफ़ी अच्छा समय यहाँ पर आपको आवेदन करने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर 52 पोस्ट है जिसको हम आगे डिटेल में जानने वाले हैं। आवेदन की लास्ट डेट की हमने यहाँ पर बात कर ली है। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो W W W dot H P S C dot H P dot G O V dot in ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और सारी जानकारी के लिए आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपका जो एज प्रूफ रहेगा वो रहेगा मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट और सारी इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। बाकी आगे हम डिटेल को जाने तो टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसी है वो 52 है। पोस्ट का नाम है Agriculture Development Officer, शॉर्ट में जिसको ADO के नाम से हम जानते हैं। यहाँ पर जो है वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन है जिसको आप चेक कर सकते हैं। सैलरी की बात करेंगे तो दस हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्लस यहाँ पर सैलरी आपको रहने वाली है, जो कि पाँच हज़ार ग्रेड पे पर रहेगी। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर सैलरी दी जा रही है। बाकी आ, आगे की डिटेल अगर हम जानें, जैसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर के बाद एमएससी एग्रीकल्चर, यानी कि यहाँ पर मिनिमम जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर एमएससी एग्रीकल्चर मांगा गया है। ये इंपॉर्टेंट बात है जो आप सभी को याद रखना है। आप में से जो भी FSSAI exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए एक गुड न्यूज़ है कि ऑलिव बोर्ड आपके लिए लाया है free all India scholarship test. ये फ्री टेस्ट स्टार्ट हो चुका कल रात 12 बजे से, जो 28 नवंबर की शाम 7 बजे तक अवेलेबल रहेगा। ये अपॉर्चुनिटी हाथ से मत जाने दीजिएगा अगर आप FSSAI के लिए सीरियस हैं तो। आज ही टेस्ट के लिए रजिस्टर करें, आपके पास मौका है 50% तक स्कॉलरशिप जीतने का। इस टेस्ट की नेशनल रैंकिंग भी आप देख पाएंगे। ये एकदम फ्री है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी आगे हम सैलरी की बात करें तो दस हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये प्लस पाँच हज़ार ग्रेड पे यहाँ पर जो है आपकी सैलरी रहने वाली है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी कंडीशन है जिनको आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। बाकी आगे अगर हम बात करें एज लिमिट की तो 18 साल से पैंतीस साल, 45 साल यानी कि 18 टू 45 ईयर्स यहाँ पर जो है आपकी एज लिमिट है। कुछ एज में रिलैक्सेशन है, 5 ईयर एज रिलैक्सेशन है।
यहाँ पर bonafide of S C of Himachal Himachal Pradesh, S T of Himachal Pradesh, O B C of Himachal Pradesh, यहाँ पर जो इनको है एज में रिलैक्सेशन भी यहाँ पर मिलने वाला है। और एज का जो इन्होंने लिमिट माना है ये एक एक दो हज़ार इक्कीस से यानी इन्होंने एज को रखा गया है, माना है इन्हें अठारह से पैंतालीस साल के बीच में। बाकी आपको कैसे आवेदन करना है तो यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना है, वहाँ पर जाके आप अपने फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे और सारी इन्फॉर्मेशन भी आप वहाँ पर चेक कर पाएंगे। बाकी आगे हम अगर आवेदन शुल्क की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी ईडब्ल्यूएस के लिए और यहाँ पर जो है आपका अदर स्टेट के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी, चाहे वो किसी भी कैटेगरीज़ के हों, तो उनको जनरल कैटेगरी के हिसाब से ही यहाँ पर आवेदन शुल्क देना होगा, जो कि चार सौ रुपये यहाँ पर रहेगा। हिमाचल प्रदेश के S C S T O B C candidates के लिए यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ जो है आवेदन शुल्क रखा गया है। बाकी female candidates, ex serviceman of Himachal Pradesh, इनके लिए कोई फीस नहीं है, यानी कि ये इस पोस्ट के लिए ऑल इंडिया स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस आपकी चार सौ रुपये यहाँ पर रहने वाली है। ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको सभी को ध्यान रखनी है। फिर आगे हम बात करें, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है दो स्टेज में इस एग्ज़ाम को बांटा गया है। एक पहला जो स्टेज है इसको स्क्रीनिंग या फिर प्रीलिम्स एग्ज़ाम हम कह सकते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर आपका पर्सनालिटी टेस्ट रहेगा। सिलेबस की बात करेंगे तो 80 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आपके बीएससी एग्रीकल्चर लेवल के रहेंगे, 10 क्वेश्चन जो है आपके एमएससी एग्रीकल्चर लेवल के रहेंगे और 10 क्वेश्चन आपके जो है हिमाचल प्रदेश के जनरल नॉलेज के और नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स के रहेंगे और टोटल ड्यूरेशन जो है आपका दो घंटे यहाँ पर रहने वाला है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान रखना है। ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप और सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर पाएंगे। बाकी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर बताई हैं, जैसे कि मिनिमम पासिंग मार्क्स यहाँ पर इन कंप्यूटर टेस्ट और ऑफलाइन टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव या फिर डिस्क्रिप्टिव टाइप का रहेगा, यहाँ पर 25% आपको लाना है। Minimum qualifying marks for general category candidates और 20% क्वालिफाइंग मार्क्स रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पर लाना पड़ेगा। बाकी फिर यहाँ पर the minimum passing marks personality test में आपके 45 परसेंट होना चाहिए जनरल कैटेगरीज के लिए और 35% या 35 मार्क्स, सॉरी 45 मार्क्स यहाँ पर मार्क्स जो है नंबर जो है जनरल कैटेगरी के लिए, 35 मार्क्स जो है आपके रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पर रखा गया है मिनिमम पासिंग मार्क्स। और सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे और सारी डिटेल यहाँ पर दे रखी है जिसको आप समझ सकते हैं। ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि आपका जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा, एग्जाम पेपर रहेगा, उसी के हिसाब से यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे रखी है।
फिर आगे हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है अल्टरनेट आंसर, यहाँ पर जो है आपका रॉन्ग आंसर पे पॉइंट टू फाइव यानी कि यहाँ पर एग्जाम में आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है। एक क्वेश्चन आपका एक मा मार्क्स का नंबर का रहेगा, गलत होने पर पॉइंट टू फाइव आपका यहाँ पर डिडक्ट कर लिया जाएगा। तो ये आप बात को आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है ये। बाकी यहाँ पर ऑल इंडिया स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, कोई समस्या यहाँ पर नहीं है। आवेदन शुल्क की हमने बात कर ली है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर ये दिए रखे हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपने अभी तक Agri Mantra का दूसरा ऑफिशियल चैनल Agri Mantra 2.0 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस चैनल पर Agriculture Jobs और एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ अपडेट समय पर मिलता रहता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि अगर आपने अभी तक Agri Mantra का ऑफिशियल Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके भी आप हमारे उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिस पर daily current affair notes, PDF notes और क्विजेज वगैरह चलते रहते हैं। तो अगर आप किसी भी एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि आपको आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके और एक प्रिपरेशन में बूस्ट मिल सके। और सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।